आजादी का अमृत महोत्सव।
आजादी का सफर आकाशवाणी के संग। 21 दिसंबर 1909 औरंगाबाद के 17 वर्षीय छात्र अनंत लक्ष्मण कन्हेरे ने नासिक के मजिस्ट्रेट जैक्सन को एक थिएटर में गोली मार दी, जहां उनके ट्रांसफर की पूर्व संध्या पर उनके सम्मान में एक नाटक का मंचन किया जाना था।
कहा जाता है कि जैक्सन को गोली इसलिए मारी गई थी क्योंकि उसने स्वतंत्रता सेनानी और विनायक दामोदर सावरकर के बड़े भाई गणेश सावरकर को गिरफ्तार करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी।
जैक्सन ने गणेश सावरकर को कवि गोविंद के गीतों की 16 पृष्ठ की किताब छापने के लिए गिरफ्तार किया था, क्योंकि उनका मानना था कि अभिनव भारत सोसाइटी देशद्रोही गतिविधियों में लिप्त थी। कृष्णाजी कर्वे, विनायक देशपांडे और अनंत कन्हेरे ने बॉम्बे के आयुक्त के पद पर स्थानांतरण से पहले जैक्सन को मारने का फैसला किया।
जैक्सन के विदाई समारोह में अनंत ने योजना को अंजाम देने का फैसला किया। 21 दिसंबर 1909 को जब जैक्सन विदाई समारोह में आए तो अनंत ने उनके सामने कूदकर चार गोलियां मारी, जिससे जैक्सन की तुरंत मौत हो गई। इस हत्या ने नासिक, पुणे और मुंबई में काफी सनसनी फैला दी और यहाँ तक कि सहानुभूतिपूर्ण और लोकप्रिय जिला अधिकारी के रूप में जैक्सन के प्रतिष्ठा के कारण भारतीय राष्ट्रवादियों में बेचैनी पैदा कर दी।
अनंत कन्हेरे, कृष्णाजी कर्वे और विनायक देशपांडे पर बॉम्बे कोर्ट में मुकदमा चलाया गया और 19 अप्रैल 1910 को शहीद हुए। हम शहीदों को सलाम करते हैं।